अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, वेलकम बैक। हिंदी व्याकरण क्रिया वर्ब। हम पढ़ रहे थे क्रिया यानी वर्ब और उनके भेद। हमने क्रिया के दो भेद देखे, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। क्रम के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं। सकर्मक क्रिया की परिभाषा देखी और उसे समझा। सकर्मक क्रिया यानी साथ में कर्म के जो क्रिया की जाए उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। कर्म किसे कहते हैं, कर्ता किसे देते हैं, देख कहते हैं और क्रिया किसे कहते हैं, ये हमने देखा। सकर्म अर्थात कर्म के साथ, जिस क्रिया के साथ कर्म लगा हो और क्रिया का फल कर्ता पर न पड़कर कर्म पर पड़े, उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे अध्यापिका पाठ पढ़ाएंगी, माली ने पौधों को सींचा। इसके पहले की क्लास में मैंने बताया था आपको, इसको पहचानने का एक तरीका होता है। पहचानने के लिए हमने एक उदाहरण दिए थे। क्या प्रश्न के साथ में यदि पूछा जाए, क्या के साथ क्रिया का क्रिया जोड़ दी जाए तो उसका एक प्रश्न बन जाता है और वह प्रश्न का हमें उत्तर मिलता है। यदि वह उत्तर नहीं मिलता है तो वह सकर्मक क्रिया नहीं होंगी। तो सकर्मक क्रिया नहीं होंगी तो इसका मतलब क्या हुआ, वह अकर्मक क्रिया होंगी, है ना। तो क्या के साथ में ऐसे और भी दो शब्द है जिन्हें हम क्या, किसे और किसको, क्या, किसे और किसको, इस तरह के प्रश्न पूछकर हम यह पता लगा सकते हैं कि यह सकर्मक क्रिया है या अकर्मक क्रिया है। अध्यापिका, कर्ता, पाठ, कर्म और पढ़ाएंगी क्रिया हुई। तो यहाँ पर हम पूछते हैं क्या, किसे और किसको। तो यहाँ पर हमें क्या में उत्तर मिलता है, क्या पढ़ाएंगी अध्यापिका, क्या पढ़ाएंगी, है ना। तो क्या का उत्तर मिलता है हमें, अध्यापिका पाठ पढ़ाएंगी, पाठ उसका उत्तर हुआ। उसी प्रकार से हम माली ने पौधों को सींचा, सींचा, सींचना यानी उसे पानी देना एक क्रिया हुई, है ना, सींचना।
किसे सींचा? पौधों को सींचा, है ना। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं किसे या किसको सींचा, है ना। तो हमें उत्तर मिलता है पौधों को। उपयुक्त वाक्यों में पाठ और पौधे शब्द कर्म है क्योंकि कर्ता अध्यापिका तथा माली है। कर्ता कौन है? अध्यापिका और माली है। क्योंकि कर्ता का सीधा फल इन्हीं पर पड़ता है, है ना। कर्ता का पढ़ाएंगी कौन? अध्यापिका। सींच कौन रहा है? माली सींच रहा है। इसी प्रकार से हम आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ते हुए हम देखेंगे सकर्मक क्रिया की विशेषता। विशेष क्या होता है? कर्ता और क्रिया के बीच क्या, किसे, किसको लगाकर प्रश्न करने पर यदि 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 उचित उत्तर मिले तो वह सकर्मक क्रिया होती है। जैसे उपयुक्त वाक्य में जो ऊपर हमने पढ़ा है दोनों वाक्य, अध्यापिका पाठ पढ़ाएंगी और माली ने पौधों को सींचा, ये दोनों ही वाक्य में पढ़ाएंगी तथा सींचा क्रियाएं हैं। इनमें क्या, किसे तथा किसको प्रश्न के उत्तर मिल रहे हैं, अंत ये सकर्मक क्रिया है। सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं। सकर्मक क्रिया के दो भेद होते, क्रिया के दो भेद और सकर्मक क्रिया के भी दो भेद, यानी क्रिया के दो भेद और सकर्मक क्रिया के दो भेद। एक होता है एक क्रमक क्रिया और दूसरा होता है द्विमक क्रमक क्रिया। द्वि द्वि यानी दूस, दो दो क्रम वाली क्रिया और एक क्रमक क्रिया यानी एक क्रम वाली क्रिया। सकर्मक क्रिया के दोनों भेदों के बारे में पढ़ेंगे हम। पहला भेद एक क्रमक क्रिया। जिस सकर्मक क्रियाओं में केवल एक ही कर्म हो वे एक कर्मक क्रिया कहलाती है। शानू फिल्म देख रहा है। फिल्म कर्म, देखना क्रिया और शानू कर्ता।
दूसरा उदाहरण देखेंगे, रिया पौधा लगा रही है। रिया क्या हुई? कर्ता, पौधा, कर्म और क्रिया क्या हुई? लगाना, है ना। इन उदाहरणों में फिल्म और पौधा कर्म है, देख रहा है तथा लगा रही है क्रिया। क्रिया का फल सीधा कर्म पर पड़ रहा है। दोनों वाक्यों में एक कर्म है, अंततः यहाँ एक कर्म क्रिया है। यदि हम इसमें प्रश्न पूछते हैं, मैंने कहा ना प्रश्न पूछना है, प्रश्न यदि हम तीन तरह से प्रश्न पूछते हैं, क्या, किसे, किसको। क्या देख रही है? फिल्म देख रही है। दूसरा, क्या लगा रही है? पौधा लगा रही है। किसे देख रही है? फिल्म को देख रही है। किसको देख रही है? फिल्म को देख रही है। रिया किसे लगा रही है? पौधा लगा रही है, पौधे को लगा रही है। उसी तरह किसको लगा रही है? वो पौधे को लगा। उत्तर हमें मिल रहा है। तो यह सकर्मक क्रिया के एक क्रम क्रिया, एक क्रमक क्रिया कहलाएंगी। एक क्रमक क्रिया की हम परिभाषा देखेंगे। जिस सकर्मक क्रिया का केवल एक ही क्रम होता है वह एक क्रमक सकर्मक क्रिया कहलाती है। एक क्रमक सकर्मक क्रिया कहलाती है। उसी तरह से, उसी प्रकार से हम देखेंगे द्विमक, द्विक्रमक क्रिया। द्वि, द्विकर्मक क्रिया अर्थात दो कर्मों की युक्त, जिन क्रियाओं में दो कर्म पाए जाते हैं अथवा दो कर्मों की अपेक्षा होती है, वह द्विकर्मक क्रियाएं कहलाती है। कुलदीप ने भाई को पुस्तक दी। अब देखिए यहाँ पे कुलदीप ने भाई को पुस्तक दी। माँ मुकेश को कहानी सुना रही है। अब यहाँ पे हम प्रश्न पहला करते हैं क्या का क्रिया क्या है इसमें? देना।
हम वाक्यों को पढ़ते हैं, कुलदीप ने भाई को पुस्तक दी। यहाँ पे क्रिया हो रही है दी। दी, देना। उसी प्रकार से दूसरे वाक्य में सुना रही है, सुनाना यह क्रिया हुई, है ना? तो हम यहाँ पे इस तरह से कि क्या दी, तो उत्तर मिलेंगे हमें पुस्तक दी। दूसरा प्रश्न, किसे किसे दी, तो हमें दूसरा उत्तर मिलता है भाई को दी, है ना? किसको दी? भाई को दी। यहाँ पे दो उत्तर मिल रहे हैं हमको, तो इसका मतलब यह हुआ कि यह क्या हुई? द्विकर्मक क्रिया। इसी तरह से माँ मुकेश को कहानी सुना रही है, सुनाना, सुना रही है, क्या सुना रही है? कहानी सुना रही है, एक हुआ। दूसरा, किसे सुना रही है? मुकेश को सुना रही है। किसको सुना रही है? मुकेश को सुना रही है। दो उत्तर हुए हैं यहाँ पे, तो इसी इसीलिए यहाँ पर जो क्रियाएं हैं वह द्विकर्मक क्रियाएं कहलाएंगी। इन उदाहरणों में क्या तथा किससे प्रश्नों के उत्तर मिल रहे हैं। जैसे पहले वाक्य में कुलदीप ने किसे क्या दिया? भाई को पुस्तक दी। दूसरे वाक्य में माँ किसे क्या सुना रही है? उत्तर मिला हमें मुकेश को कहानी सुना रही है। दोनों वाक्यों में दो क्रम पाए गए हैं, अंत ये द्विकर्मक क्रियाएं हैं। जिस सकर्मक क्रिया में दो कर्म होते हैं अथवा दो कर्मों की अपेक्षा होती है उसे द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। इसके बाद में हम अकर्मक क्रिया पढ़ेंगे और उन्हें समझेंगे। अस्सलामुअलैकुम।